दोस्तों इस समय चक्रवाती तूफान यास का कहर जो है देश के कई राज्यों में देखने को मिल रहा है। अब आपको बता देना चाहते हैं कि अगले 48 घंटे में किस किस राज्य में और किस किस जिले में जो है दोस्तों चक्रवात यास का कहर देखने को मिल सकता है। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो पल पल की अपडेट के लिए लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों आपको बता दें चक्रवात यास बिहार में 2-3 दिन तक होगी बारिश, बनेगी बाढ़ जैसी स्थिति। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की 22 टीमें तैयार। जी हां दोस्तों, बंगाल की खाड़ी में उठा तूफान यास झारखंड होते हुए बिहार पहुंचेगा। इसे लेकर मौसम विज्ञान केंद्र पटना के निदेशक विवेक सिन्हा ने अभी अभी बातचीत में बताया है कि यास तूफान से बिहार के लिए चिंता की एकमात्र वजह है 2-3 दिन तक होने वाली बारिश है। इससे जगह जगह जल जमाव या बाढ़ जैसी स्थिति बन सकती है। सूबे के जनजीवन पर इसका सामान्य असर हो सकता है। उन्होंने बताया कि बारिश 2-3 दिन तक राज्य भर में होगी, लेकिन एक दिन में राज्य के कई जिलों में अति भारी बारिश की संभावना न के बराबर है। सूबे में अगले 2 दिन हवा की रफ्तार 30 किमी प्रति घंटे से ज्यादा नहीं रहेगी। 2-3 दिन की बारिश में इसकी तीव्रता भी ज्यादा नहीं रहेगी। हाँ, 72 घंटे की बारिश से इसकी मात्रा ज्यादा हो सकती है। यानी कि दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं बिहार के अंदर कुछ जिले ऐसे हैं जहां पर अगले 2 से 3 दिन के अंदर जो है भारी बारिश हो सकती है, बाढ़ जैसे हालात भी बन सकते हैं कुछ जिलों में। इसको देखते हुए एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की 22 टीमें तैयार कर ली गई है। अब आपको बता देना चाहते हैं दोस्तों कि जो यास तूफान है, चक्रवाती तूफान है, उसका कहर अगले 48 घंटे में देश के किस किस राज्य में और किस किस क्षेत्र में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं कि मौसम विभाग की जो अपडेट आ रही है उसके हिसाब से अगले 48 घंटे में अब जो यास तूफान है उसका कहर जो है काफी हद तक कम हो चुका है। पश्चिम बंगाल में और उड़ीसा में जो काफी तबाही मचाई इस तूफान ने, लेकिन अब जो है दोस्तों इसका कहर काफी हद तक कम हो चुका है। लेकिन फिर भी उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में अभी भी हाई अलर्ट है, यानी कि किसी भी वक्त ये तूफान एक बार फिर से
एक और अपडेट आपको दे देना चाहते हैं दोस्तों, चक्रवात यास प्रधानमंत्री मोदी ने प्रभावित राज्यों के लिए 1000 करोड़ रुपए की राहत का ऐलान किया। जी हां दोस्तों, बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। मोदी जी ने जो है 1000 करोड़ रुपए जो भी बाढ़ से चक्रवाती तूफान यास से प्रभावित हुए हैं उनके लिए 1000 करोड़ रुपए की राशि का ऐलान कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज चक्रवात यास से उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में हुए नुकसान का जायजा लिया। इसके बाद उन्होंने राहत पैकेज की घोषणा की। प्रधानमंत्री कार्यालय के मुताबिक उड़ीसा को तत्काल प्रभाव से 500 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। वहीं पश्चिम बंगाल और झारखंड को मिलाकर नुकसान के हिसाब से बाकी 500 करोड़ रुपए दिए जाएंगे।